राष्ट्रपति के अभिभाषण पर विपक्ष के नेता के तौर पर राहुल गांधी ने पहला भाषण दिया। उसी भाषण का हंगामा मचा हुआ है। राहुल ने उसी भाषण में दहाड़ लगाई थी कि गुजरात के अगले चुनाव में बीजेपी को हरा देगा इंडिया। राहुल की क्रिया की प्रतिक्रिया हुई अहमदाबाद में। हिंदू वाले राहुल गांधी के बयान का बहाना बनाकर बजरंग दल बीजेपी युवा मोर्चा के कार्यकर्ताओं ने गुजरात Congress के ऑफिस राजीव भवन पर हमला कर दिया। गेट फांद कर Congress ऑफिस में घुसकर जितना कर सकते थे उतना तहस नहस कर दिया। राहुल गांधी की फोटो पर स्प्रे पेंट से कालिख पोत दी। तस्वीरें साफ है कि कैसे Congress ऑफिस जंग का मैदान जैसा बन गया। गुजरात में Congress राजकोट, गांधीनगर समेत कई ऑफिस को निशाना बनाया गया। दिल्ली में बीजेपी युवा मोर्चा अध्यक्ष तेजस्वी सूर्या खुद ऐसे विरोध प्रदर्शनों को लीड कर रहे थे। हमले के समय बहुत सारे Congress कार्यकर्ता नेता मौजूद थे, लेकिन वायरल हो गई Pragati Aahir. एक लड़की Pragati Aahir अकेली निहत्ती भिड़ गई हमलावरों से। हमलावर जितनी तादाद में जितनी तैयारी के साथ आए थे, उसके मुकाबले के लिए Congress कार्यकर्ता तैयार नहीं थे। पुलिस ने भी हाथ खड़े कर दिए। जंग जैसे हालात के बीच माइक संभाला, कैमरा संभाला और बन गई Pragati Aahir रिपोर्टर। वही वीडियो अब सोशल मीडिया पर वायरल है। जबरदस्त तारीफ हो रही है Pragati Aahir की बहादुरी की।
માનસિકતા જુઓ, કાલ રાહુલજીએ ખોટું નહોતું કહ્યું. રાહુલજીએ કહ્યું હતું કે ભારતીય જનતા પાર્ટી ધર્મના નામે હિંસા ફેલાવે છે, એ લોકો નફરત ફેલાવે છે અને આ ભારતીય જનતા પાર્ટીના દલાલોને જુઓ તમે, અહીંયા અહીંયા પોલીસ એમને સપોર્ટ કરી રહી છે, એની ઉપર અમારી ઉપર પથ્થરમારો કરી રહી છે, અમને રોકતા નથી. અને Congress પાર્ટી એક નાનું એવું આંદોલન જનતા માટે કરતી હોય તો પાંચ મિનિટમાં એને અરેસ્ટ કરી લેવામાં આવે છે. આ છે ભારતીય જનતા પાર્ટીની માનસિકતા અને એને ખુલ્લા પાડ્યા છે માનનીય રાહુલ ગાંધીજીએ, ખુલ્લા પાડ્યા છે ભારતીય જનતા પાર્ટી એટલા માટે આ કરવા માટે અહીંયા આવ્યા છે. એને જનતાએ ન્યાય દેવાની વાત છે.
जयराम रमेश ने Congress ऑफिस को लेकर सोशल मीडिया में जो फोटोज वीडियो शेयर किए, उसमें गुंडों से लोहा लेती दिख गई Pragati Aahir. वहीं से चर्चा में आई Pragati Aahir. Pragati Aahir गुजरात में Congress की सेलिब्रिटी फेस है। गुजराती फिल्मों में एक्टिंग और मॉडलिंग का जमा जमाया करियर छोड़कर 2019 में Congress ज्वाइन की थी। महिला सेवा दल की अध्यक्ष गुजरात Congress की प्रवक्ता बनी और टीवी डिबेट में जोरदार तरीके से Congress का पक्ष रखने लगी। राहुल गांधी के साथ भारत जोड़ो यात्रा में भी पदयात्रा की। हालांकि 2022 का गुजरात विधानसभा चुनाव उनके खिलाफ अच्छा नहीं रहा।
एक तो जूनागढ़ के केशोद सीट से टिकट की दावेदारी खारिज हो गई, ऊपर से पार्टी विरोध काम करने के आरोप में पार्टी से छह साल के लिए सस्पेंड भी हुई। Pragati Aahir सस्पेंशन के खिलाफ अड़ गई, हाईकमान से भिड़ गई कि मेरे खिलाफ सबूत हुए तो राजनीति छोड़ दूँगी, मुझे निकाल सकते हैं, मेरे अंदर से Congress को नहीं। खैर, सस्पेंशन खत्म हुआ, Pragati Aahir फिर से एक्शन में आई। लोकसभा चुनाव में Pragati Aahir को पवन खेड़ा के कम्युनिकेशन डिपार्टमेंट ने महाराष्ट्र में कम्युनिकेशन कोऑर्डिनेटर बनाया था। गुंडों से भिड़कर Pragati Aahir ने साबित किया कि राहुल गांधी ऐसे ही नहीं कहते अपने कार्यकर्ताओं को बब्बर शेर। गुजरात Congress के ऑफिस पर हमले पर राहुल गांधी ने भी कड़ा स्टैंड लिया। राहुल गांधी ने हमले का इल्जाम लगाया बीजेपी और संघ परिवार पर। राहुल गांधी ने सोशल मीडिया पर फिर दोहराया कि गुजरात की जो जनता है वो बीजेपी सरकार को निर्णायक सबक सिखाएगी और कहा कि मैं फिर से कह रहा हूं, इंडिया गुजरात में जीतने वाला है।
टेक्सटाइल ओनर्स के साथ मेरी बात हुई, मैंने उनसे पूछा नोटबंदी क्यों हुई, जीएसटी क्यों हुई? साफ बोला, साफ बोला, अरबपतियों की मदद करने के लिए जीएसटी और नोटबंदी की गई है। नरेंद्र मोदी जी अरबपतियों के लिए काम करते हैं, सीधी सी बात। मैं जाता रहता हूं और आपको गुजरात में हराएँगे इस बार। आप लिख के ले लो, लिख के ले लो, आपको ऑपोजिशन इंडिया गठबंधन गुजरात में हराने जा रहा है।
राहुल गांधी इसीलिए कॉन्फिडेंट है क्योंकि 10 साल में पहली बार गुजरात में Congress ने बीजेपी को हराया। लोकसभा चुनाव में Congress ने बीजेपी को हराकर बनासकांठा की लोकसभा सीट जीती है। 26 में से 26 का बीजेपी का रिकॉर्ड टूट गया। 2014 और 2019 के लोकसभा चुनाव में Congress एक भी सीट नहीं जीत पाई थी। गुजरात मोदी शाह का होम स्टेट है। पीएम बनने से पहले मोदी गुजरात के सीएम रहे। उनतीस साल हो गए हैं। उन्नीस के बाद से बीजेपी हर चुनाव जीत रही है। गुजरात में Congress की सत्ता में वापसी का रास्ता नहीं बना है। विधानसभा चुनाव में भी Congress कमाल बहुत कुछ ज्यादा नहीं कर पाई और कमल से पीछे रही। 2017 में लगा था कि Congress वापसी कर लेगी। राहुल गांधी ने बहुत मेहनत की थी। मोदी के पीएम बनने के बाद उनतीस साल में पहली बार विधानसभा चुनाव में बीजेपी 100 का आंकड़ा पार नहीं कर सकी। बीजेपी को निन्यानवे और Congress को 77 सीटें मिली थी, लेकिन 2022 में चुनाव पलट गया। बीजेपी पहले से भी ज्यादा मजबूती से जीती। Congress का वोट बैंक खिसककर आपके पास चला गया। सिर्फ 17 सीटों पर Congress के विधायक जीते, लेकिन पाँच पाला बदलकर बीजेपी में चले गए। 12 विधायक ही बचे।
कुछ साल में गुजरात Congress के दिग्गज नेता हार्दिक पटेल, Congress अध्यक्ष अर्जुन मोढवाडिया समेत डेढ़ सौ नेता Congress से बीजेपी में चले गए। फिर भी लोकसभा चुनाव में Congress ने बीजेपी को एक सीट पर हराकर आगे की उम्मीद बनाई है। लोकसभा चुनाव में पहली बार Congress ने केजरीवाल की आम आदमी पार्टी के साथ अलायंस करके चुनाव लड़ा था। लोकसभा चुनाव में आप भी जीत नहीं पाई, लेकिन विधानसभा चुनाव में पहले चुनाव में आपके पाँच विधायक जीते थे।